Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे atal setu के बारे में। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र में 30,500 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं की शुरुआत करते हुए मुंबई ट्रांस-हार्बर लिंक का उद्घाटन किया, जिसे अब अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी-न्हावा शेवा atal setu नाम दिया गया है। 17,840 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से इसका निर्माण किया गया है। पीएम मोदी ने दिसंबर 2016 में इस पुल की आधारशिला रखी थी। यह भारत का सबसे लंबा पुल है और भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल भी है। यह पुल लगभग 21.8 किलोमीटर लंबा छह लेन वाला पुल है, जिसकी लंबाई समुद्र के ऊपर लगभग 16.5 किलोमीटर और जमीन पर लगभग 5.5 किलोमीटर है। यह मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और नवी मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को सीधा संपर्क प्रदान करेगा और मुंबई से पुणे, गोवा और दक्षिण भारत की यात्रा के समय को भी कम करेगा। इस पुल में मुंबई बंदरगाह और जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के बीच संपर्क में भी सुधार होगा। अब हम इस पे विस्तार से बात करेंगे। atal setu कहाँ बनाया गया है, तो इसका पूरा नाम अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी-न्हावा शेवा atal setu है। पहले इसे मुंबई ट्रांस-हार्बर लिंक के नाम से भी जाना जाता था। यह अरब सागर में ठाणे क्रीक पर 22 किलोमीटर लंबा ट्विन कैरिजवे छह लेन पुल है। atal setu मुंबई में सेवरी को रायगढ़ जिले में चिरले से जोड़ता है। पुल बनाने के समय की अगर बात करें तो पहली बार उन्नीस सौ बासठ में मुंबई मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र के लिए सड़क प्रणाली की योजना के नाम से इसका विचार सामने आया था। चौंतीस साल बाद उन्नीस सौ चौरानवे में परियोजना की व्यवहार्यता रिपोर्ट शुरू हुई। वहीं 2006 में निविदाएं बुलाई गई, जबकि इसके 10 साल बाद 2016 में पीएम नरेंद्र मोदी ने इस पुल का शिलान्यास किया। आखिरकार परियोजना पर काम अप्रैल 2018 में शुरू हुआ। परियोजना की लागत की अगर बात करें तो atal setu का निर्माण 17,840 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से किया गया है। इसमें अनुमानित लागत से ज्यादा व्यय हुआ है। 14,712.70 करोड़ रुपए इसकी मूल लागत थी, लेकिन कोविड के कारण लगने वाले लॉकडाउन की वजह से इसमें देरी हुई और व्यय भी ज्यादा हुआ। इस पुल की विशेषताओं की अगर बात करें तो atal setu लगभग 21.8 किलोमीटर लंबा और 6 लेन वाला है, जो 16.5 किलोमीटर लंबा समुद्र के ऊपर और लगभग 5.5 किलोमीटर जमीन पर बना हुआ है। यह भारत का सबसे लंबा पुल है, जो देश का सबसे लंबा समुद्री पुल भी है। यह मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और नवी मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को तेज कनेक्टिविटी प्रदान करेगा और मुंबई से पुणे, गोवा और दक्षिण भारत की यात्रा में लगने वाले समय को भी कम करेगा।
atal setu मुंबई से नवी मुंबई के बीच लगने वाले मौजूदा दो घंटे के समय को कम करके 15 से 20 मिनट कर देगा। इस पुल से गुजरने वाले लोगों को हर यात्रा में कम से कम 500 रुपए तक के ईंधन की बचत होगी। इसके साथ ही यह मुंबई बंदरगाह और जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के बीच कनेक्टिविटी को भी बेहतर बनाएगा। अब हम बात करेंगे कि इस पुल से आम लोगों को क्या फायदा होगा। हजारों करोड़ की लागत से बना atal setu मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ेगा। देश की आर्थिक राजधानी मुंबई के लिए यह पुल नई जीवन रेखा बनेगा। यह बुनियादी ढांचे के क्षेत्र में भारत के विकास की एक नई इबारत है। एक अनुमान के अनुसार पुल से हर रोज करीब सत्तर हजार लोग सफर करेंगे। यहाँ 400 कैमरे लगे हैं। इसके अलावा ट्रैफिक के दबाव की जानकारी जुटाने के लिए एआई आधारित सेंसर भी लगे हुए हैं। समुद्री पुल पर चार पहिया वाहनों जैसे कि कार, टैक्सी, हल्के मोटर वाहन, मिनी बस और टू एक्सल बस की गति सीमा 100 किलोमीटर प्रति घंटा होगी और पुल के चढ़ने और उतरने पर गति 40 किलोमीटर प्रति घंटा तक सीमित रहेगी। हालांकि मोटर बाइक, ऑटो रिक्शा और ट्रैक्टर को इस पुल पर अनुमति नहीं होगी। मुंबई की ओर जाने वाले मल्टी एक्सल भारी वाहनों, ट्रकों और बसों को ईस्टर्न फ्रीवे पर प्रवेश नहीं मिलेगा। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.